हेलो एवरिवन वेल्कम चुन अकेडमी इंडिया लार्जेश्ट ओनलाइन प्लेटफॉर्म मैं मुहम्मद साहिफ हमद स्वागत करता हूं आप सभी का पीपल डेवलेटमेंट इन्वार्मेंट के इस वंड़कूल सेशन में फैंड्स आज चुप हमारी टॉपिक होने वाली ह है वो टॉपिक है जहां पर मैंने कल आपको छोड़ा था यानि कि हम इन्वार्मेंटल इशूस को देख रहे थे और साधी साथ लोकल एंड रीजिनल एंड ग्लोबल इशूस को हमने यहां पर डिसकस किया था और कल मैंने प्लूशन के सारे टाइपस आपको मैंने बताये थ होते हैं तो सारी सारी चीजे मैंने आपको कल अच्छे से समझाया था और आज हम यहां पर आपको आगे यहां पर लिख चलते हैं कि मैरीन पॉलुशन क्या होता है मराइन पॉलुशन जिसे हम बोलते हैं कि समुद्रिय पदूशन क्या होता है और कल की क्लास में हमने लेखा होगा natural pollution के बारे में और anthropogenic pollution के बारे में उसमें हमने air pollution वगेरा के बारे में भी continue किया था और साथी साथ AC drain के बारे में आपको समझाया था और फिर water pollution के बारे में बताया था आज हम बात करने वाले हैं marine pollution की ओके गैस अगर अभी तक उससे पहले तो सभी का आप Google Play Store पर जाएए और वहां से अनकेडमी का लेर्निंग एप क्या करेज़ेगा इंस्टॉल करिएगा जिससे आपको फाइदा यहां पर यह होने वाला है कि अनकेडमी के लेर्निंग एप इंस्टॉल करने की वज़े से आप क्या कर सकते हैं आपको अनकेडमी वहां वन मन से लेकरके 24 मन तक का प्लान क्या करता है और मेरे पारे बच्चों मैं हमेशा आप से रिपश करता हूं कि कम से कम आप 12 मन या 24 मन का प्लान लेजेगा और आप देखेंगे इसी 12 मन लेने में ही आपका फायदा है इस वज़े से कि कुछ अनली 10,000 रुपीस में आपको प्लान मिल जाएगा और गयास आप अगर मिला रफरेल कोर्स आफ 10 यूज़ करते हैं तो आप जैसे ही मिला रफरेल कोर्स आफ 10 यूज़ करते हैं आपको इसके लावा 10% एक्ट्रा डिस्काउंट बिल जाएगा तो सोचो कितने कम affordable price में आप plus पर अपनी तयारी कर सकते हैं और इंडिया के top most educator से आप स्क्रीन पर देख रहे होगे guys upcoming batches की शुरुवात हो चुकी है हरी अप मैं आप सभी से यही कहूँगा तो आज last day है guys 31st of December तो प्लीज आज के बाद वाकरी आप लोगों की फीस एन अकेडमी पर अंडी उडिसी के लिए हाइख होने वाली है तो इसमें कोई दो रहा है नहीं है तो फॉरण अभी भी आपके पास समय है तो आप अन अकेडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और आप upcoming batches के बारे में देख रहे होंगे कि विशाल वर्मा सर की शुरुवात हो रही है मेरेजमेंट से नौधीत कॉर मैम है पेपर बन लेकर के आ रहे हैं और साथी साथ अमित कुमार सर इश्पी एंड पेपर बन नौधीत कॉर मैम लेकर के आ रही है तो आप देखी रह और यह सब सिर्फ और एक ही सबस्क्रिप्शन मे अंडर वर्न सबस्क्रिप्शन और टोप एडूकेटर और वहाँ पे मेरा रेटल कोड सैफ 10 तो यूज़ करना बिल्कुल मत भूलिएगा जिसकी वज़े से आपको क्या होने वाला है बहुत ही जबर्दस तरीके से वहाँ पे आपको फाइला मिलेगा अब आप लोग अच्छे होंगे सवस्त होंगे सभी को मैं फिर से good morning करता हूँ और सभी का मैं welcome करता हूँ अपने आज की इस class में तो guys आज देखीगा हमारी जो topic हो रही की जहां तक मैंने आपको कल्च वड़ा था वही मैं continue कर रहा हूँ प्रदूशन के बारे में हम देखेंगे और बहुत अराम के साथ इसमिनान के साथ आपको हम प्रदूशन पढ़ा रहे हैं तो देखेगा और पिश्री क्लास में आप सब को याद होगा कि प्रदूशन के मैंने दो type बताय थे एक natural तरीके से और दूसरा anthropogenic तरीके से यानि कि और उसके बाद मैंने water pollution मगारा air pollution कल देख लिया था आज हम आगे बढ़ते हैं एक step और देखते हैं समुद्री पदूशन जाए आप कह सकते हैं जली पदूशन बोड़ सकते हैं इनको कि भई अम marine pollution क्या होता है तो दिखे इसका causes सबसे पहले मैं आपको बताओं जहादों स समुद्र में जहाज सुचरते ही जलते हैं और उसके वज़े से इसका तेल क्या होता है त्यूज क्या होता है रिसाव करें लगता है उसकी वज़े से भी हमारा जो समुद्र है वो polluted होता है और उस समुद्र के polluted होने की वज़े से क्या होगा जो वहाँ पर रहने वाले जल आपको मालूब होगा हमारे हाँ कोई भी इंडस्ट्रीज होती है उसका पानी हम कहां पिस देते हैं नालों के जरीए नदी में जाता है नदी के जरीए वो सब्सक्राइब हो रहा है तो इस हिसाब से इंडस्ट्रीज जहाँ एक तरफ डबलेट्मिंट हो रहा है और दूसरी के जरीए उसके वजह से कि डोमेस्टिक जरीए क्या होता है और यहां पे हम तीसरा पॉइंड देते हैं नाविक़्िय एवां बरसाइनिक अस्षान अपसिष्टों की तरीके से फूरा पूरा केमिकल बिष्ट की डंपिंग हो जा रही है समुद्र में नाविक्यों की डंप पूरी पूरी तरीके से बहुत जबड़ास तरीके से नुखसान होता है तो कल जिनोंने नहीं देखा है मेरे लेक्षर में उससे रिक्वेश्ट करूँगा कि प्लीज आप चाहिए और मेरे प्लिएस लेक्षर को देखिएगा वहां पे आपको सारी टाविक कवर हो चाहेगी सबसे पहले तेल के रिशाओ के कारण सूर के प्रताश के प्रवेश में कभी हो रही है क्योंकि जब water surface पर क्या हो जाएगा तेल के आपको मालूम हो गारा होता है सूर की जो किरने जाती है है benefit उठा पाते हैं अपना किशीके भी development के लिए जाहिए इसानों के लिए हो जानमरों के लिए हो या समुद्री जानमरों के लिए हो जंतुओं के लिए हो उनके सब आपको अगर समझना रहा होगा जिस तरीके से मैंने अभी तक आपको समझाया है तो आगे भी सारी टॉपिक इसी तरीके से continue करूँगा और जब बेसिक क्लासे आपकी खतम हो जाएगी तो जब डिटेल में शुरू कर दूँ हमें ठीक है तो आप लोग इसी तरीके से जिसता ख्याल लखिएगा और ठीक 10 बजे मैं आ जाता हूँ तो उसका आप लोग ख्याल लखिएगा और प्लीज गाइस मैं आप से फिल करूँ मैक्सिमम से मैक्सिमम लाइक करते रहो और इसको शेयर करते रहो तो जादा से जादा लोगों तक ये बात तोख़च जाए चलो दू दूसरा क्या है कि तो समुद्रिय पक्षी होते हैं वो भी देखेगा पाणी के सरफेस पे जाते रहते हैं और उनके पंख पर क्या होजा रहा है जिनकी वज़े से पूरा का पूरा हमारा बायो डावर्श्टी जाए कहले सकते इको सिस्टम भी दिश्टब हो रहा है तो इस तरीके से समुद्री परूशन हमने उसकी कॉसेस को देखा और साथ साथ उसके प्रभाव को देखा आई हो आप सब को यहाँ पे चीजें क्लियर हो रहे हैं अब यहाँ पे हम आगे देखके चलते हैं तो आई होप आप लोगों को यहाँ पे मेराई पॉलुशन्स वगएरा मैंने अच्छे समझा दिया है क्या आप लोग दली से बताई कि आपको समझ में आ गया है और अगर समझ में आ गया है तो फौरण कमेंट करके बताते रहेगा यह सर सारी चीजें टेयर हो रही है तो हमेरे सब चीज का ध्धान में रखना होगा तभी हम पॉलुशन्स से निपट पाएंगे और आपके स्लेबस में देखेगा जो यूनित पूरी के पूरी सैवन यूनित है यानि यूनित 9 में जो साथ चैप्टर है आपके तो वहाँ पे देखेगा पॉलुशन्स को लेकर के बहुत important fact है, environmental issues को लेकर बहुत से push and push थे हैं और environmental issues first day की मेरी class के देखेगा इस lecture का, first environmental issues के class का वहाँ पे मैंने बात किया था, local level पे उसके बाद मैं regional level पे बात कीकी और फिर global level पे तो ये सारे का सारे pollution हम जब देख रहें ने, global level के टाइप पर देखा हैं, पुल परिकर से west स्वाइब यहां पे तो जोन नहीं तो जोन होगा ओजोन एक विशैली गैस है सबसे पहले आप लोग सब लोग जानते रहेएगा ओजोन क्या है एक विशैली गैस है जो धरातल के निकर्ड हमारे यह आलिकारत है परन्तु संताप मंदल में मौईजूद ओजुं सूर की हनिकारव लगनों से जी जंगियों की रक्ष़ा करने। उससे जी जन्तियों की और हमारी आपकी रक्षा होती है, तो इस वज़े से ओजून का गर टेपलेशन होना में होता गया, तो बहुत दिखकर की बात ओजून लेंगा, ठीक है, कहीं न कहीं हम लोगों को अभी देखिए, मैंने आगए अभी अलोगेट किया है, I hope आप इस इस निहीं को समझ जाएंगे, तो बहुत या, ओजून की जो लेया है, अल्ट्र अभायलेट रेषूल हां से लिकाज़ेथी sol, और वो तीन प्रकार की होती है, यहां जिखीएगा, दूसरे पगार को हम बोलते हैं UBB और दीसरे पगार को अल्ट्रा वायलेट, अल्ट्रा वायलेट C देखो, अब इसके बारे मैं फ़र्चा अनलियर में आपके, देखिए, अभी मैंने फोटेल पहले बताया, ओजोन क्या है विशैली जैसे और लेकित तीन तकार की देखिए ये रेस होती है, अल्ट्रा वायलेट रेट A, B and C, अई इसका क्या क्या नुफसान होता है ये देखिएगा, सबसे पहले अल्ट्रा वायलेट एक लिवजी से यहां पे प्री मैच्वरिस की जुर्णियों करने मार होता है, आप देखा होगा तो आपने बहुत से लोग ऐसे हैं, एकदम यूथ दिखते हैं, लेकिन उनकी जुर्यां एकदम चाहीं पर जाती है चेहरे से, तो कही ना कहीं क्या हो रहा है, ये प्री मैच्वरिस की होती है, इसे लिए एकदम खुर्दला खुर्दला, आपने अभी तर्टिकली इसको तो इस तरीके से क्या है, यूभी एक ही वज़े से ये सारी चीज़े होती है, अगर सोचो, ये अगर कोई ओन डेप्लेशन तेजी से होता गया, तो फिर हमारे आपके इसकीन का क्या होगा, तो किस तरीके से हमें इसको प्रोटेट करके चलना है, कैसे अपने इंवर्मेंट प्रोटेशन देखा है, बहुत अच्छी तीज है, बिल्कुल डव्लिटमेंट करना चाहिए, लेकिन भहिया, इनवर्मेंट पर उसका प्रभाव है, वो कमपड़े और भभश में आने वाली पिरुणियों के लिए संसाधन हम क्या रखें, बचा के रखें, तो एक को संसरी resources को safe करके चलना है दूसरा environment पर impact को भी दियान में देखके चलना है और anthropogenic activities and their impact on environment तो सारी के सारी चीज़े जो को मैं आपको पढ़ा भी रहा हूँ आगे अदिदेश में पढ़ाऊं कभी तो सारी सारी चीज़ें हमारे आप से related हैं तो ये पर्यावरा पूरा का पूरा बहुत important topic होता है syllabus में इसी लिए डाला गया है कि बच्चो आप इसका धन कर सको और आप इससे कुछ सीख सको कुछ समझ सको लोगों को समझा सको आई हो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होता अगर आप लोगों को समझ आ रहा है तो मेरे बच्चों जल्दी से comment क समझ में आ रहा है और हां मजा आ रही होगी तो इसको शेर कर भी देगा मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक यह बात पहुंचा भी दिए मैक्सिमम देखिए एनकेडमी आपके लिए इतना शांदार प्लेटफॉम लेकर के आई है तो प्लीज मैं आप सब से रिक्ष करता हू तो आप भी इसको प्रमोट करें और आप भी लोग जिस तरीके से यहां पर देखिए एनकेडमी आपके लिए फुरी और पॉस्ट सारी के सारी चीज़ें आपको यहां पर लेवेलेबल करा रही है पुरे के पुरे टॉप से आपको यहां पर देखिए जियारा पुदेश 2021 आप जानी रहे चायों के नाम ही लेक्स क्रेक है उसका स्लोगन भी है तो भीया इसने मेहनत से बढ़वना स्टूना लेक्स क्रेक हो जाए ठीक है चलो अब हम दूसरा टाइप देखिए अल्ट्रा वायलेट बीग के चलो यहां इससे क्या होता है मोटियावी अटराइक्ट मोटियब में आखों में जो बिमारी होती और दूसरी चार्स रोग प्तिरोधक झानता होती है चानतीतो है महीं मुह हे थी अगर किसी इंसान की इम्यूर हो गया, तो क्या होगा, कोई भी छोटी सी छोटी बिमारी हो जाएगी, तो बच्टरी पारेगा, ये इम्यूर सिस्टम जो है, आपने भी देखिया होगा, प्रोना वाइरस का पीरड जब चली रहा था, और आज भी चला है, इसा नहीं है, पु अच्छी चीज़ों का सेवर करिए, विटामिन C वेगर भी लोग इसके लिए बोलते हैं, और भी बहुत से चीज़ है, जो आप लोग देखिया है, वही चीज, आप यूज करते रहिए, साफ, सफाई कर्था लगए, बिल्कुर आपका इम्यूर सिस्टम सही रहेगा, आप अब कर देगा, तो वक्त हमारा हो वक्त है, अजर वाइस, अभी हम टाइम कर ख्याल ने रखेंगे, तो फिर दिक्कत होगी आगे की ज़र में, तो इस बात कर थाल रहेगा, यूवी वी बीसे इस से होता है, आपके देखा होगा तुचा रडिश हो जाती है, पुरी कोई ग आगे डिपाइन कर दे रहा हूँ, आप समझ जाएंगे किसार ऐसा क्यों हो रहा है, तो इस चीजों को ध्याम रिखेंगे, आप देखते होगे, ति आपके आँखों में कभी कज़र जादा प्लुटेड एडियम जाते होगे, आपके आँखों में जरन होने लखता होगा, तो ये सारी चीज़े हैं हम देख रहे हैं, I hope आपको बहुत अच्छे समझ जा रहा होगा, अब मेरे प्यारे बच्चों, अगर समझ में आ रहा है, तो आपको इसी तरीके से कमेंच करते रहे हैं, और इसको मैक्सिमम शेर करते हैं, चले हम आगे आप देखके चलते हैं, न सारी चीज़ें आपको अपने लेक्चर में बताने वाले हैं, तो बच्चों, पर्यावरा मंत्राले द्वारा इसको जाने किया जाता है, फूल चीज, मैनेश किया जाता है इसको, और ये वायू के गुडवत्ता को मापने के लिए होता है, यानि कि air की quality को क्या करता है, air की quality को laser करता है, चीक है, और साथी साथ हम आगे अभी चार्ट, flow chart आपको दिखा रहे हैं, आप समझ जाएंगे, और वायू पर दूशर के इच्छे जो इसके स्थर होते हैं, उच्छे स्थर को हम यहां पर देखेंगे, आपके screen पर यहां पर देख रहे होगी, कि हमें, वो ज उच्छे स्थर हैं कौन-कौन से है, air quality index के, air quality index, ठीक है, अब आपको मैं बताओ, आप बिल्कुल अपने शहरों में लेखते होंगे, air quality index मीटर लगा रहता होगा, एक मीटर लगा रहता होगा, ठीक है, वो चलता रहता होगा, उस पे air quality index, और आप अपने phone में भी चेक कर सक तो अगर आपका एक से 50.51 से 100, 101 से 200, 201 से 300, 301 से 400 और 400 और 500, तो अगर आपका एक से 50 index लिख्ला रहा है, जिस जगें की, समझ जाईएगा air quality क्या होगा, अच्छी है, पहतरी है, ठीक है, और उसका यहाँ पे रंग आप तो मैंने इस वजिस लिख दिया है, कि एक्षिली इ हम आप कह सकते हैं, ति good, हमारी air quality क्या है, बढ़िया है, कोई दिकर ने, लेकिन 51 से 100 के बीच को भी होगी, तो हम गयाएगे, चलो ठीक है, बहुत अच्छी तो नहीं है, लेकिन हम लोग संतोस हैं, ऐसा आप लोग बोलते हैं, चलो ठीक है, तो चलो ठीक है वाला, यह quality होत पूर है, अब वो हवा की गोलवत्ता क्या है, खराब है, अब सास लेना और आपके लिए दिकर है, साथ ही साथ, जब यह 300 से 400 के बीच में पहुंच जाए, तो समलो बहुते पूर है, very poor है, ठीक है, और चार सो से उपर पहुंच जाए, 500 के बीच में हो, तो समझ लो, अब बीमारी को हम पक्का कहीं न कहीं, एर पॉलिशन की वज़े से जो हमारे हाँ, आपको मालूम है, एप प्रॉक्स मैंने पिछले वीडियो बताया था, 12 से 13 लाख लोगों की हमारे हाँ, पर एर एर पॉलिशन से डेट हुती है, ठीक है, तो आप समझ सकते है, extreme level, और आपको म इसको फिल किया होगा, पुरी तरीके से मुझे पुरा उम्मीद है, तो आप गया यह सारी चीज़ें आप वहाँ पे देख सकते हो, तो आप भी और यह सब पॉलिशन कैसे रुखेगा, यह सब पॉलिशन देखेगा, अगर नेचरली तो नहीं कह सकती, लेकिन हमारा एंथो जादा है, यानि कि मानों के वज़े से बहुत जादा हम कर रहा है, एक तरफ इंडेस्ट्री और सारी चीज़ें हमारी हम बढ़ा रहे हैं, डेवलेफ्मेंट के नाम पे, लेकिन हम बिल्कुल इन्वामेंट को इग्नोर करने चलोगे, तो आने वाले प्रहावा, इस तरीके से पूरा का पूरा, और वैसे आपको मैंने आपके कलर लिखा है, तो इस तरीके से इंडिकेट किया आता है, तो कलर भी आप चाहें, तो स्क्रीन शॉट ले सकते हैं, अधर भाई, जो तीज़े मैंने बताई, वो इंपोर्ट है, ठीक है, मैंने आपको यहां के दोटी टॉ उसको मैं यहां पर देख कर ला हूँ, अगल रही है, कुछ नोट करके रहा है, कि कौन-कौन से इंडिकेट्श्टी, देखिए, मैं आपको समझा दू, कुछ ऐसे उद्योग है, कुछ ऐसी इंडिक्स है, जो ऐर कॉलिटी इंडेक्स को आप उससे देख सकते हैं कि कि स्की सारी की सारी चीज़ है, 20 तक जो आपका रहता है, एसी कुलर से रहता है, एर कॉल्टी इंडेक्स, 21 से 40 के बीच में जो आपकी सागुन के इंडेस्ट्रीज होती है, स्टोफ हो गयरा, उससे होता है, और 41 से 59 जो आप पेट वगयरा फ्यूस करते हैं और कास उत्योग, यहां धरफे इसकी वज़яти से रहता है, और 60 से ज्यादा 10聽ries की वज़ये से होता है, जो चमणा ओते हो, यानने कि जो 10 टैन्रीज है, incentiv कि fertilizer के इंडेस्ट्रीज से 60 से ज्यादा क्या होता है, इसको फर्क पड़ता है हलाकि यह ऐसी बहुत से इल दश्चीज है जिसकी वज़े से 100 तर पहुंसता है ठीक है और फिर उसके बाद पूरे के पूरी चरीके से हम देखते हैं उसका जो परड़ाम मारे सामने आजाता है और हम देखते हुए आयम तोर पे शर्दियों के दिन में जब शर्दियों की सु तो इन चीजों को ध्यान में रखेगा बहुत ही इंपोर्टन इशूर में आपको बता रहा हूं किसे पढ़िये नहीं बल्कि अपने इंवार्मेंट को प्रोटेक्ट भी करें ठीक है और देखो यह सारी चीज है एक बार जल्दी से मैं क्यों प्रिविजन करवा देता हूं फिर मैं अब आपको लापे आज ठोड़ता हूं करनेश क्लास में आगे जो यहां पर जो टौकिच है उसके आंगे कस अब बात करवा था मैंने पे वारे में समूद्री पडूशन के बारे में उसका कॉजस मैंने आपको बताया कि जहाजों से जो प्निल का रिसाओ होता है दूसरा काराण मैंने बताया और द्योगित क्रिसी एंड घरेलू अपसिष्ट के वज़े से जो सारी के सारी सीजे इंडेश्ट्रीज हैं अपरी कल्चर हैं इसकी वज़े से भी और साथ ही साथ कुछ हमारी कलिकल देश्ट हैं उसकी जो डंपिंग होती है यह दी एक रीजा ह मैंने आपको कल ही के लक्चर में समझा रहा है इसे जहां नहीं समझा रहा हूं प्लीज जिन्होंने नहीं देखा है वो बेरिकल के लिडियोज को देख लीजेगा वह आपको रहापी एसीड देन के बारे में बगादा बने अच्छे से एक सट्टाफिक कबल की यह पार्श करने डियोज जीए उसकी लाइच सब्सक्राइब के चुटाइब होता है तो बहिए एक pollution की वज़े से कितना जादा impact होता है और तो यहीं मनुस्तों को भी impact करने लगेगा ठीक है और आपको ऐसा आपको देखेंगे अगर इसका चरण होता रहा तो बहुत इसके तादा भयावा परणाम होंगे कैसे UBA, UBD, UBC आपको समझा जाए अच्छे समझा दिया आपको भी में क्या होगा मुतिय बिंद को लेकर के cataract वगयरा और यह में इसको प्या कर सकते हैं और इसकी screenshot भी ले सकते हैं और इसको मैं रभ कर देरा हूँ आप लोग अच्छे screenshot लेगे जिए का जो आपको प्रॉपर वे में सारी चीज़ें मिलते रहें I hope आप लोगों को इंज्वाय कर रहे होंगे लेक्चर को मेरे आप सबको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा हुगा मेरे पहरे बच्चों गर आपको समझ में आ रहा है तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है जिस हिसाब से आप लोगों को कमेंट रहता है आप लोग इस तरीके से आप चारी चीज़ें बताते हैं तो बहुत अच्छा लगता है इसी तरीके से सायोग बनाए रखिएगा हमेशा की तरह स्क्रीन शॉट ले लिजे और फिर मैं आपको कल नई टॉपिक के साथ देलूगा इसी के आगे तो मैं आपसे एक कहूँगा बहिया अच्छे से पढ़ाई करो कि अनकेडमी का यह सपना है लेट्स क्रेकिट वाला वो आपके एक्जाम क्या हो जाए लेट्स क्रेकिट हो जाए और आपसा चैनल भी है लेट्स क्रेक एट्स क्रेक एट्स क्रेकिट तो उसको बहिए सब्सक्राइब कर दो और बल आइकन पर क्लिक कर दो उससे क्या होगा अपकमिंग वीडियो के नोटिकेशन आपको मिलते रहेंगे और आप हमारे अनकेडमी क तो आपके लिए इमाई सिस्टम भी लेकर आप जागता है यानि कि मेरे बच्छों जिनको एक साथ फीस करने में दिक्कत है वो मन्तली बेसिस के भी क्या कर सकते हैं और जिससे आप आसानी के साथ पढ़ सकते हैं ठीक है आप मुझसे या इडिया के तॉप की जिस्ते भी ड टोँंगा गयाए चीनों जिरें हैं मुझे इस्पेशल क्लास को जॉइन करना है मेरी स्पेशल क्लास को जॉइन कर दीजी और उसकी टाइमिंग है अब्री सेटर्डे अन संड़े में pleasant我想 does सब्सक्राइब करना है तो आप मुझे वहाँ पर जॉइन कर सकते हो और मेरे पहले की वीडियो देख सकते हो अराम से और बहुत मज़ेदार तरीके से मैं सारी यूनित कवर कर आ रहा हूँ और इस पेशल क्लाइस को जॉइन करना मत भूलिएगा चलें ओके थाइंक्यू अब हम नेक्ट क्लास में ट्विट्स से मिलते हैं आई होप आप लोग फुश होंगे अच्छे से रहिएगा ओके थाइंक्यू लेट्स क्लाइक थाइंक्यू लेट्स क्लाइक थाइंक्यू